चंडीगढ़ में सात राज्यों के परिवहन मंत्रियों की बैठक हुई। परिवहन मंत्री कृष्णलाल पंवार ने कहा कि राज्य सरकार ने सड़क सुरक्षा को गंभीरता से लेते हुए एक अहम पहल की है। वाहनों के चालान से मिलने वाली राशि का 50 फीसदी सड़क सुरक्षा पर खर्च किया जा रहा है। परिवहन मंत्री ने बताया कि प्रदेश में राष्ट्रीय राजमार्गों पर 30 किलोमीटर के बाद CCTV लगाए गए हैं। सड़क सुरक्षा से जुड़ी मुहिम में एनजीओ को शामिल किया गया है और राज्य राजमार्गों पर सफेद पट्टियां लगाई गई हैं। इसके अलावा सभी बसों में स्पीड गवर्नर लगाए जा रहे हैं।
प्रदेश ने सबसे पहले हमने शुरुआत की कि जो हमारे चालान से जो पैसा आएगा, हम 50 परसेंट उस पैसे को हम RoadSafety पर खर्च करेंगे। तो जब हमने शुरुआत की, उसके बाद हिमाचल प्रदेश है, उत्तर प्रदेश, कई स्टेटों ने शुरुआत की है। तो हम गंभीरता से मानव एक जीवन बहुत ज़रूरी है उसकी रक्षा करने के लिए, तो RoadSafety के ऊपर भी, भी सभी सरकार हम विशेष तौर से ध्यान देकर काम करेंगे। तो इस मीटिंग का आज का मेन ये उद्देश्य था।